नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Naming Gyan में। इस नवरात्रि स्पेशल क्या सावधानियां आपको बरतनी चाहिए जानेंगे आज के इस वीडियो में। नवरात्रि में भूल कर भी न करें ये छह काम, रूठ सकती है माता। नवरात्रि के पवित्र दिनों में नौ दिनों का माता रानी की उपासना की जाती है। इन दिनों में माँ को प्रसन्न करने के लिए भजन, व्रत व पूजा अनुष्ठान करते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इन दिनों माता के नवरात्रि के पवित्र दिनों में नौ दिनों का माता रानी की उपासना की जाती है। नवरात्रि में भूल कर भी न करें ये छह काम। पहला, कन्याओं का दिल न दुखाएं। भारतीय परंपराओं में कन्याओं को माँ दुर्गा का स्वरूप माना गया है। यही कारण है कि नवरात्रि में कन्या पूजन या कंजना पूजन कर लोग पुण्य की प्राप्ति करते हैं। माना जाता है नवरात्रों के दौरान किसी भी कन्या या महिला के प्रति असम्मान का भाव न आने दे। शास्त्रों में भी इसे माना गया है। दूसरा, घर अकेला न छोड़े। यदि आपने घर में कलश स्थापना की है या माता की चौकी या अखंड ज्योति लगा रखी है तो घर खाली ना छोड़ें। तीसरा, कलह से दूर रहे। नवरात्रि के दिनों में बहुत से लोग व्रत में होते हैं, ऐसे में कलह करने से बचना चाहिए, क्योंकि कलह से व्रतधारी की आत्मा को दुख पहुंचता है, जिससे देवी माँ रूठ हो सकती हैं। चौथा, धार्मिक बातों में मन लगाएं। माना जाता है कि व्रत करने वाले को नवरात्रि नौ दिनों तक का समय फिजूल की बातों में न लगाकर धार्मिक ग्रंथों का अध्ययन करना चाहिए। इन दिनों दुर्गा चालीसा या दुर्गा सप्तमी का पाठ कर सकते हैं। पांचवा, लहसुन प्याज का सेवन न करें। नवरात्रि के पावन दिनों में सात्विकता का विशेष ध्यान रखना चाहिए। आहार, व्यापार और विचार में आपके सात्विकता होना जरूरी है, तभी नवरात्रि के व्रत का पूरा लाभ मिलेगा। आप इन दिनों प्याज, लहसुन और मांस मदिरा का सेवन न करें। नवरात्रि के नौ दिनों तक पूर्ण सात्विक आहार लेना चाहिए। छठवां, काम वासना पर काबू रखें। नवरात्रि के दिनों में काम भावना पर नियंत्रित रखना अति आवश्यक है। इन दिनों में महिलाओं और पुरुष दोनों को ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। माँ की पूजा अर्चना साफ मन से करने से ही माँ प्रसन्न होती हैं, इसलिए इन दिनों शारीरिक संबंध नहीं बनाने चाहिए। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा जरूर। ऐसे और वीडियो के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।